मैं मीनू आपकी गार्डन दोस्त। तो दोस्तों कैसे हैं आप? मैं फिर आ गई हूँ आपके लिए बहुत ही एक यूनिक से प्लांट की केयर के बारे में वीडियो लेकर। तो मेरे इस प्लांट का नाम है motiya और इसके कई नाम हैं वैसे तो, जैसे स्टार मोगरा वाइन, Arabian jashmine, तो बहुत से नामों से ये जाना जाता है। मैं तो इसे motiya ही कहती हूँ। और दोस्तों इसमें बहुत ही प्यारी प्यारी सी बर्ड्स आती हैं, बहुत प्यारे प्यारे से इस पर फूल आते हैं गुच्छों में और बड़ा ही प्यारा प्लांट ये लगता है, जैसे इस पर स्टार की तरह एकदम फूल खिलता है। जैसे ये देखिए एक फूल इस पर खिला हुआ है और काफ़ी सारी इस पर बर्ड्स आई हुई हैं। तो जब सारा, सारी बर्ड्स खिल जाएंगी तो बहुत ही प्यारे इस पर गुच्छों में फूल नज़र आएंगे, बहुत ही प्यारे लगते हैं। और दोस्तों इसका जो सीज़न है फ्लावरिंग का वो स्टार्ट हो चुका है। समर में ये फ्लावरिंग करता है, तो अभी मार्च में देखिए आप इस पर नई नई बर्ड्स, नई नई कलियां सब आ चुके हैं। पत्ते देखिए कितने प्यारे इस पर नए नए खिल चुके हैं और बड़े ही अच्छी ग्रोथ करता है ये समर में। तो ये समर के, के लिए बहुत ही अच्छा प्लांट है और बहुत ही प्यारी खुशबू इसके फूलों में आती है। और दोस्तों ये फिलीपाइंस जो कंट्री है उसका नेशनल फ्लावर है। जी हाँ, वहाँ का ये नेशनल फ्लावर है। तो अगर उस कंट्री के लिए ये नेशनल फ्लावर, तो आप खुद ही सोचिए कि कितना अलग सा एक यूनिक प्लांट है ये। और दोस्तों हमारे यहाँ गजरों में इस प्लांट के फूलों का बहुत ही यूज़ होता है, क्योंकि गजरे में इस खुशबू जो आती है वो इसी प्लांट के फूलों की आती है और बड़ी ही अच्छी लगती है और बड़ी ही भीनी भीनी सी महक इसके फूलों की होती है। और दोस्तों अगर मैं इसकी मिट्टी की बात करूं तो इसकी मिट्टी जो है वो वेल ड्रेन मिट्टी आप बनाइएगा, जिसमें आप वर्मी कंपोस्ट थोड़ी ज़्यादा डालिएगा, क्योंकि थोड़ी एसिडिक मिट्टी इसे पसंद होती है। और दूसरा दोस्तों इस प्लांट में आप लिक्विड फर्टिलाइज़र का यूज़ ज़्यादा कीजिएगा, क्योंकि इसे मॉइस्चर बहुत पसंद होता है। और ये देखिए आज शिवरात्रि है तो मेरी बेटी यहाँ पर आई है अभी और फूल तोड़ रही है और देखिए आपको दिखा रही है जो ये फूल उसने तोड़े हैं। और ये जो धतूरा होता है उसका भी पेड़ मेरे पास है, उसी के वो तोड़े हुए हैं उसने, वो दिखा रही थी आपको। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं, अपने टॉपिक पे आते हैं। तो दोस्तों जो मैं आपको बता रही थी कि जो इस प्लांट की जो मिट्टी होती है वो वेल ड्रेन आप रखिएगा और इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र का आप ज़्यादा यूज़ कीजिएगा हर 15 या 20 डेज़ पर, तभी आपकी ये बहुत सारी कलियां और फुल ब्लूमिंग ये करेगा पौधा। और बड़े ही प्रिटी फ्लावर इसके लगते हैं।
और दोस्तों, इसमें क्या है कि जो बारिश के, अगर इसको लगाने की बात करें तो इस ये कटिंग से लग जाता है, लेकिन आप बारिश के सीज़न में ही इसकी कटिंग लगाने का ट्राई कीजिएगा, क्योंकि बाकी सीज़न में इसकी कटिंग नहीं लग पाती है। तो आप बारिश के सीज़न में ही ट्राई कीजिएगा तो जल्दी से कटिंग लग जाएगी। बाकी सीज़न में भी लग जाती है, लेकिन बहुत ज़्यादा वक्त लग जाता है। तो इससे अच्छा है आप नर्सरी से छोटा प्लांट ले आइए, उसे लगा लीजिए। और अगर आपको कटिंग लगानी है तो फिर आप इसको बारिश के सीज़न में ही इसकी कटिंग लगाइएगा। और तब ये बहुत अच्छे से जो इसकी कटिंग है वो ग्रोथ कर जाएगी। दोस्तों, इसकी धूप की बात हम कर लेते हैं। धूप में दोस्तों इसको बहुत ज़्यादा कड़ी धूप आपको नहीं देनी है, उसमें नहीं रखना है। इसको सिर्फ मॉर्निंग की तीन से चार घंटे की धूप ही इसे दीजिएगा, क्योंकि अगर इसको बहुत ज़्यादा कड़ी धूप में आपने रख दिया तो जो इसके पत्ते हैं वो एकदम झुलस जाएँगे और बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। सारी जो टिप्स होती हैं वो इसकी ब्राउन हो जाएँगी और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। और इसके जो फ्लावर हैं वो भी धूप में झुलस जाते हैं, इसलिए इसको आप तीन से चार घंटे की धूप में ही रखिएगा। दोस्तों, जहाँ पर इसके फ़ायदों की बात अगर मैं कर लूँ तो फिर ये अल्सर के ट्रीटमेंट में बहुत काम आता है दोस्तों ये पौधा। जी हाँ। और दोस्तों, अगर आपने नाम सुना हो जैस्मिन टी का, तो इसकी वो जैस्मिन टी भी बनती है। और कुछ स्किन डिसीज़ेस जो होते हैं उसमें भी ये यूज़ होता है, और आई डिसऑर्डर जो होता है उसमें भी इस प्लांट का यूज़ होता है। तो देखिए कितना बेनिफिट है ना इस प्लांट का, तो आप ज़रूर अपने गार्डन में इसे शामिल कीजिएगा दोस्तों। बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है और बहुत ज़्यादा केयर ये नहीं माँगता है, बस थोड़ी सी ही केयर से इस ये ग्रोथ कर जाता है और बहुत ही प्यारे प्यारे फ्लावर आपको आपके गार्डन में देता है और बहुत ही भीनी भीनी खुशबू से आपका जो गार्डन है वो महक उठेगा। तो दोस्तों, इसे अपने गार्डन में ज़रूर लाइएगा। और मेरी ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों। Happy Shivratri to all.